हेलो फ्रेंड्स, अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं NTA NET की, JRF लेना चाहते हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत अच्छा सूटेबल रहेगा। और प्लीज़ प्लीज़ फ्रेंड्स, आप मुझे पता है वीडियोस देखते हैं, पसंद करते हैं, बट उसे लाइक सब्सक्राइब शेयर करना भूल जाते हैं, तो इसलिए मैंने इसे सबसे स्टार्टिंग में डाल दिया है कि आप चैनल को लाइक ठीक है ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि हमारे पास में और कुछ नहीं होता है, केवल आप सब्सक्राइब करते हैं उससे हमें मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और हो सके तो प्लीज़ जहाँ भी आपका व्हाट्सएप हो या जो भी फेसबुक वगैरह उस पर आप इसे शेयर भी कर सकते हैं, क्योंकि दूसरे लोगों को भी बेनिफिट मिल जाता है। ओके, तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ज़रूर भूलिएगा मत। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study I S N P C S पे। और इसी के साथ में हम आज लेके आए हैं आपके लिए 24 दिसंबर को जो पेपर फ्रेंड्स कंडक्ट हुआ था उसके ऊपर हम लोग वीडियो लेके आए हैं। और इसमें जितने क्वेश्चंस हमें अवेलेबल हो, हो सके हैं उनके ऊपर हम लोगों ने वीडियो बनाया है। और इसकी जो थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन है वो भी ब्रीफ में हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। अगर उसके बाद में आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो आप प्लीज़ कमेंट करिएगा, तो हम उसके ऊपर डिटेल इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड कर देंगे। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। आ, देखिए, एक तो जो क्वेश्चन इसके ऊपर आया था, देखिए सारे क्वेश्चन ये भी ज़रूरी नहीं है कि अभी आ, मतलब ये इमीडिएट रिपीट हो जाएंगे, बट फिर भी हमें एक आइडिया होना चाहिए इस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं, है ना। ये जैसे आप अगर तैयारी स्टार्ट भी कर रहे हैं तो उसके लिए भी बेनिफिट रहेगा। तो यू आर एल के ऊपर आया था, यू आर एल की फुल फॉर्म पूछी गई थी, यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर, ठीक है। बहुत ईजी है, आप लोगों ने अगर तैयारी करी है तो बहुत I hope so सभी को मालूम ही होगा, तो आप इसे सही करके आए होंगे। बाकी आपका डी आई जो था, अब डी आई के अंदर आपके परसेंटेज के ही ऊपर ज़्यादातर क्वेश्चंस आ रहे हैं और इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत टफ आ रहा है, बट इजी आ रहा है, बट टाइम थोड़ा सा आ, क्या होता है कि अगर आप एंड में करते हैं, लास्ट में करते हैं, तो मैं ये कहूँगी कि एकदम लास्ट में मत करिए, because it saves for you ten marks, है ना। इसकी वेटेज बहुत होती है, तो प्लीज़ इसकी प्रैक्टिस करते रहिए। जो तैयारी शुरू कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत खास है, और जो जिनके पेपर आने वाला है उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट बनता है, क्योंकि आपके टेन मार्क्स इस पर डिपेंड करते हैं। डी आई ईजी था बट कैलकुलेटिव था, ठीक है। तो मैं मेरा कहना तो यही होगा कि जैसे हम कहें कि यू आर एल ये आपका आई सी टी का एक सिंपल क्वेश्चन हमने देखा, और डी आई अगर आपने कैलकुलेशन की प्रैक्टिस कर रखी है तो आप फ्रेंड्स बिल्कुल कर पाएंगे, क्योंकि आप बिल्कुल वो ट्रेडिशनल तरीके से सॉल्व करेंगे तो फिर टाइम लग जाएगा, बट अगर आप इस तरीके से सॉल्व करेंगे, प्रैक्टिस करते रहेंगे, तो आपका डी आई भी सिंपली हो जाएगा, क्योंकि ये आपका टेन मार्क्स का वेटेज रखता है। तो मुझे लगता है कि इसके लिए तो आप लोगों को मेहनत करनी ही चाहिए। तो डी आई आप डेली करिए, डेली एक सेट करते रहिए। जो तैयारी शुरू कर रहे हैं उनके लिए भी अभी बहुत अच्छा टाइम है, और जिनका लगता है कि नहीं सही नहीं हुआ है तो वो भी लग जाइए, ठीक है।
और मतलब ज़्यादा अपसेट वगैरह होने की ज़रूरत नहीं है, because ऐसा नहीं है कि एग्जाम की साल में चार साल में एक ही बार हो रहा है। तो प्लीज़ डोंट बी पैनिक और होप मत छोड़िए, कोशिश करते रहिए, क्योंकि इतनी सारी पढ़ाई करी है, डेढ़ साल ऑलरेडी दे चुके हैं सभी लोग, और जो तैयारी शुरू कर रहे हैं तो उनके लिए तो फिर बहुत अच्छा मौका है, मैं बता ही रही हूँ। डी आई डेली करिए, ठीक है। डी आई ईजी था बट कैलकुलेटिव था। कैलकुलेशन अगर आपने प्रैक्टिस करी हुई थी कैसे जल्दी जल्दी करनी है तो वो सिंपली आपने कर लिया होगा, ठीक है। और अगर आप कहेंगे तो डी आई के मैं वीडियोस बना सकती हूँ, बट उसके लिए जब आ, मतलब रिक्वायरमेंट आएगी तभी मैं बनाऊँगी। बाकी इसके बाद मैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन देखें तो उसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन भी ईजी था, ठीक है, बट ऐसा भी नहीं था कि बहुत ही ज़्यादा सिंपल था, क्योंकि ईजी क्वेश्चन जो होते हैं वो ट्रिकी होते हैं, तो थोड़ा सा आपका प्रैक्टिस किया हुआ होना ज़रूरी है, तो आप आरसी भी आराम से कर लेंगे। लेकिन मेरे पास में जो मतलब स्टूडेंट्स ने जो बताया तो गाइज वो तो आरसी के लिए यही आया कि मतलब निकल के कि ईजी था, ठीक है, ईजी टू मॉडरेट हम इसे मान सकते हैं, ठीक है, ईजी टू मॉडरेट रख लेते हैं। बाकी आपका जियोथर्मल एनर्जी रिसोर्सेज के ऊपर था, मैंने इसे स्टार मार्क ऑलरेडी किया हुआ है, तो हम इसे नीचे डिस्कस कर लेंगे, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। तो ये क्वेश्चंस हैं। और इसके अलावा आपका था सी ओ टू एमिशन के ऊपर, ठीक है, ये था C O two emission increasing order में पूछा गया था। इंक्रीजिंग का मतलब हो गया कि मतलब जैसे बढ़ते हुए ऑर्डर में, है ना, इंक्रीजिंग ऑर्डर में कंट्री वाइज पूछा गया था, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसमें इंक्रीजिंग ऑर्डर में था ये, मैं दिखा देती हूँ, इंक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर था। नेक्स्ट आपका था कंप्यूटर मेमोरी के ऊपर। देखिए मेमोरी का मैंने एक आपका डिटेल वीडियो भी बनाया था कुछ दिन पहले, उसमें भी दिया था कि इस तरह के ही क्वेश्चन आ रहे हैं और इस तरीके के पैटर्न से क्वेश्चन आए हैं, अभी भी आए हैं और नेक्स्ट में भी इसी तरह से ही आएंगे। तो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं, ठीक है। उसमें ये बेनिफिट होगा आपको कि उसमें आपको उस पूरे एक इम्पोर्टेंट वाले पार्ट मैंने बताए थे, जल्दी वीडियो इसलिए बनाया था वो कि मतलब आप लोगों को पता पड़ जाए, और एग्जाम से पहले वो प्रोवाइड करना पॉसिबल नहीं था फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम कंडक्ट हुए हैं उसके बाद ही वो निकल के आए थे कि इंपॉर्टेंट्स कौन से वाले हैं, ठीक है। इसके बाद में आपका देखें तो सिंक्रोनस एंड असिंक्रोनस मेमोरी के ऊपर भी क्वेश्चन आ जाता है। बाकी सिंक्रोनस और असिंक्रोनस क्या होता है तो ये पहले पता होना चाहिए। सिंक्रोनस के लिए कभी भी क्वेश्चन आता है तो सिंक्रोनस वो हो गया जो एट अ टाइम आप रिप्लाई कर पा रहे हो, ठीक है। जैसे वीडियोज़ हैं, बहुत से वीडियोज़ लाइव चल रहे होते हैं तो वहाँ आप उसी समय रिप्लाई कर सकते हो, दैट इज़ सिंक्रोनस. लेकिन जैसे हम व्हाट्सएप वगैरह की बात करते हैं, मेल की बात करते हैं, दैट इज़ असिंक्रोनस. व्लॉग हो गए, है ना, ये हमेशा से आता रहा है पहले भी फ्रेंड्स, ये सिंक्रोनस एंड असिंक्रोनस से आए हुए हैं क्वेश्चन, तो ऐसा नहीं है कि ये कहीं नया आया हुआ है, बट उसके कंसेप्ट चेंज करके पूछे गए हैं। एक्चुअली आपको कंसेप्ट भी देखने होंगे सभी के।
क्योंकि कंसेप्ट अगर पता होता है, मान लीजिए कि हमें सिंक्रोनस और सिंक्रोनस पे कुछ भी पूछ लिया जाता है, तो अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है तो आप आंसर प्रोवाइड कर दोगे, है ना, और कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो नहीं हो पाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आया था जो वो आया था प्रिंसिपल ऑफ स्वयं से। देखिए प्रिंसिपल्स ऑफ स्वयं के पूछे गए थे, तो इसका सिंपली अगर आप पढ़ रहे थे तो आपको ज़रूर पता होगा। थ्री प्रिंसिपल्स ऑफ एजुकेशन हैं, कौन कौन से, एक तो एसेस है, इक्विटी है एंड क्वालिटी है। एसेस, इक्विटी एंड क्वालिटी अगर नहीं भी पता है तो इससे थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन और पढ़ लेना स्वयं के बारे में, मे बी क्वाइट पॉसिबल कि इससे कुछ डिफरेंट एंगल से क्वेश्चन आगे पूछे जाएं, ठीक है। इसके बाद में मैंने पहले ही उस वाले वीडियोस में बताया था यूजीसी के जो भी इनिशिएटिव्स हैं, न्यू इनिशिएटिव्स हैं या जो उनकी पॉलिसीज़ हैं, उसके ऊपर क्वेश्चंस आ रहे हैं और कंटिन्यूस आए हैं एवरी शिफ्ट। ऐसा नहीं हुआ है कि कहीं भी नहीं आया हूँ, हर बार ऐसा हुआ है कि आए हैं, एक क्वेश्चन तो जरूर आया। इंडियन लॉजिक के ऊपर देखिए ये तो पहले भी आया था, लास्ट ईयर भी आया था, उससे पहले भी हम लोगों ने देखा जब से पैटर्न चेंज हुआ है इंडियन लॉजिक आया है, पूर्ववत शेषावत के ऊपर क्वेश्चन आए हैं। अब सिंपल सा है, पूर्वावत से हमें पहले ही जो स्टूडेंट्स हैं हिंदी मीडियम के उन्हें ईजीली पता पड़ रहा होगा, पूर्व यानी पहले से रिलेटेड हो रहा है और शेष, शेष यानी कि शेष जो बचा हुआ होता है, है ना। और इंग्लिश वालों के लिए मैं बता देती हूँ, पूर्वावत जो हो गया वो सारी चीज़ें बिफोर वाले के लिए हो गई और शेषावत जो हो गया आफ्टर द इफेक्ट वाला हो गया। अब आप किसी चीज़ को जो भी आफ्टर इफेक्ट देखते हो तो वो क्या देखते हो, कोई इफेक्ट होता है उससे हम अंदाज़ा लगाते हैं ना, उससे हम पता करते हैं कि अच्छा ऐसा हुआ होगा, है ना। जैसे कि हमने कहीं पे देखा कीचड़ पड़ा हुआ है, मडी वाटर, तो हमें लगता है कि अच्छा यहाँ पे हम लोग आए तो इससे पहले बारिश हुई होगी, यही सोचते हैं। और पूर्वावत में यानी बिफोर वाला पार्ट हो गया, पहले जो हुआ है ना, तो वो पूर्वावत होता है। जैसे कि हमने देखा अरे हम कहीं जाने वाले हैं और पेरेंट्स कहते हैं कि बहुत बादल हो रहे हैं आज मत जाओ, ओके, तो वो क्यों कहते हैं, क्योंकि उन्होंने बादल देख करके पहले से ही क्या कर लिया है, एक अनुमान लगा लिया है, एक कंक्लूजन निकाला हुआ है कि बारिश होगी। या कभी-कभी कहते हैं ना बड़े लोग, नहीं आंधी आने वाली है, बारिश आने वाली है, अभी मत जाओ, अभी ये होने वाला है, तो वो सारी चीज़ें क्या होती हैं, दैट इज़ पूर्वावत में सब कर लेते हैं, है ना। तो इस तरीके से आप इस इंडियन लॉजिक के क्वेश्चन को बहुत इंटरेस्टिंगली सॉल्व कर सकते हैं। कोई ऐसा नहीं है कि डेफिनेशन रट के ही जाना है, चीज़ें समझ में आनी चाहिए फ्रेंड्स, सिंपली चीज़ें समझ में आनी चाहिए। ओके, वेट अ मिनट, ठीक है। अब इसके बाद में देख लेते हैं ये क्वेश्चंस हैं आपके, अगर इसमें भी कोई डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी जो क्वेश्चन आए थे देखिए बहुत अच्छे क्वेश्चंस थे, ऐसा नहीं था कि बहुत टफ था कुछ, ऐसा नहीं था, ठीक है। इसके बाद में आप देखें तो एक क्वेश्चन था आपका काई स्क्वायर टेस्ट करके, है ना। काई स्क्वायर टेस्ट जो देखिए अब ये बहुत डिटेल में चला गया क्योंकि ये स्टैटिस्टिक्स का क्वेश्चन है, जिनके जैसे कॉमर्स वाले हैं उनको तो ये पता ही होगा, जिन जिनके पास में ये स्टैटिस्टिक्स आता है उन लोगों को पता होगा, बाकी जो, जो नॉन बैकग्राउंड स्टैटिस्टिक्स वाले होंगे उनके लिए ये टफ रहा होगा, बट ठीक है, अब पूछा है एनटीए ने तो सॉल्व तो करना ही था। इसके बारे में एक ब्रीफ नॉलेज दे देती हूँ आपको। एक तो नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट है ये, ठीक है।
आई होप अब आप लोगों को क्लियर दिख रहा होगा, है ना। तो गाइस ये क्या है, ये नॉन पैरामीट्रिक है, ओके, और ये नॉन पैरामीट्रिक टेस्ट है और ये डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन फ्री टेस्ट होता है, ओके, ये डिस्ट्रीब्यूशन फ्री टेस्ट होता है। ये दोनों चीज़ों के ऊपर हो सकता है नेक्स्ट टाइम या नेक्स्ट, अ, ईयर में, अ, इसके ऊपर न्यू क्वेश्चन बना दिया जाए फ्रेम करके, तो आपको ये पता होना चाहिए। ऐसा ना करा करें कि उसी क्वेश्चन को ध्यान दें, उस क्वेश्चन को अलग पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक बार देख लिया करें, ठीक है। इसके बाद में ये किस लिए होता है, ये काफ़ी सारी लोगों को, अ, कन्फ्यूज़न होगी, जो पढ़ चुके हैं उनके लिए नहीं कह रही हूँ, जिन्हें कन्फ्यूज़न उनके लिए बता रही हूँ। It's use for comparing observe results, मतलब एक तो हम क्या करते हैं, पहले हम एक्सपेक्ट कर लेते हैं कि ये रिजल्ट होगा इसका, है ना, किसी चीज़ का किसी चीज़ पे ये रिजल्ट होगा या इफेक्ट होगा। उसके बाद में हम क्या करते हैं, उसको अप्लाई करके देखते हैं, फिर हमारा क्या आ जाता है, ऑब्जर्व आ जाता है। क्या आता है, ऑब्जर्व आता है। पहले हम एक्सपेक्ट करके चलते हैं कुछ, हम सोचते हैं कि ऐसा होगा, बट जब हम उसको अप्लाई करते हैं और टेस्ट लगा के देखते हैं तो क्या निकल के आता है, ऑब्जर्व रिजल्ट निकल के आता है। क्या निकल के आता है, ऑब्जर्व रिजल्ट। एक्सपेक्टेड जो रिजल्ट था उससे वो कितना डिफरेंस है, ठीक है, उसमें हम डिफरेंस देखते हैं, उस, उसी को काई स्क्वायर टेस्ट कहा जाता है, ओके। तो ये देख लीजिएगा, इस मैंने हिंदी में भी कर दिया है, ये है आपका पूरा हिंदी वाला। डिफरेंस देखते हैं कि जो एक्सपेक्ट किया गया उसमें एंड जो ऑब्जर्व्ड रिजल्ट आया उसमें क्या अंतर है, यानी जो डिफरेंस देख रहे हैं हम वो किस में देख रहे हैं कि हमने जो एक्सपेक्ट किया था, ठीक है, उसमें और जो हमने ऑब्जर्व किया उसके रिजल्ट में कितना डिफरेंस आया है, तो ये आपका काई स्क्वायर टेस्ट हो जाता है, ओके। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन आया था फ्रेंड्स वो आया था इंडियन लॉजिक्स पे। इंडियन लॉजिक्स, ठीक है, इंडियन लॉजिक्स में से जो फैलेसीज हैं, फैलेसीज बहुत इंटरेस्टिंग है। मैंने उस जो एक वीडियो बनाया था कि पूरे सभी जो अभी तक एग्जाम्स हुए हैं उसका जो सबसे कोर पॉइंट निचोड़ बनाया था, यानी समराइज कर दिया था कि अभी तक क्या आ रहा है, और देखिए फ्रेंड्स उसी में से ही क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। अगर आप एक बार उस वीडियो को देखेंगे तो आप भी मेरी बात से एग्री करेंगे, ठीक है। फैलेसीज के ऊपर आया था, एजर्शन रीज़न के भी क्वेश्चन आए थे, ठीक है। एजर्शन रीज़न में क्वेश्चन ज़्यादा कंफ्यूजिंग नहीं होते हैं, बट अगर प्रैक्टिस है तो हो जाएंगे। एजर्शन दे दिया फिर रीज़न दे दिया तो उसे आपको प्रैक्टिस किया हुआ होना चाहिए, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग पे आया था, ठीक है। प्रोबेबिलिटी एंड नॉन प्रोबेबिलिटी दोनों कर लेना आप, प्रोबेबिलिटी एंड नॉन प्रोबेबिलिटी, ठीक है। प्रोबेबिलिटी एंड नॉन प्रोबेबिलिटी दोनों पे कर लेना, हो सकता है प्रोबेबिलिटी पे आ गया है, नॉन प्रोबेबिलिटी पे आया है, या फिर नॉन प्रोबेबिलिटी से पूछा गया हो तो प्रोबेबिलिटी पे आ जाए, ठीक है। और इसके बाद में आपका एक क्वेश्चन जो ऊपर मैंने बताया था उसका डिटेल कर दिया है यहाँ पे, जैसे कि जियोथर्मल एनर्जी रिसोर्सेज की बात करी गई थी, ठीक है। अब काफ़ी सारे बच्चों को ये नहीं आता होगा, बट कोई बात नहीं, ज़रूरी नहीं है कि आपको हंड्रेड परसेंट पेपर आता हो। हाँ, पर्पज़ ये है कि आप अगर फोर्टी तक कर पा रहे हैं, फोर्टी क्वेश्चन तक कर पाए हैं आप, तो नेचुरली बहुत अच्छा पेपर था, आप फोर्टी तक कर सकते थे इजीली, ठीक है। और जिनकी ज़्यादा अच्छी प्रैक्टिस रही होगी वो फोर्टी फाइव या फोर्टी फाइव से अबव भी कर पाए होंगे।
ठीक है, इसमें जो जियोथर्मल एनर्जी रिसोर्सेज है इसमें हाइड्रोथर्मल, ठीक है, और geo pressurised brines and hot dry rocks and magma, ठीक है, ये सारे रिसोर्सेज होते हैं। ठीक, अभी मैं इसे डिटेल में बताती हूँ आपको, एक सेकेंड। देखिए फ्रेंड्स, जो जियोथर्मल की बात कर रहे हैं, पहले हम हिंदी में देख लेते हैं फिर इंग्लिश में देख लेंगे इसको। तो जियोथर्मल का जो था वो भूतापीय ऊर्जा होती है, है ना, यानी भूमि के अंदर जो होता है टेम्परेचर उसको यूज़ किया जाता है, जिसे जियोथर्मल पावर कहते हैं। ग्रीक धातु जियो से आया है और ये आप देख सकते हैं इसका अर्थ क्या है, पृथ्वी और थर्मोस यानी कि जो उसका ताप होता है टेम्परेचर, वह ऊर्जा है जिसे पृथ्वी में संग्रहित ताप से निकाला जाता है, यानी कि जो अर्थ के अंदर जो टेम्परेचर है ना उसमें से निकाल के इसे यूज़ करा जाता है। इसे यह भूतापीय ऊर्जा ग्रह के मूल गठन से खनिज के रेडियोधर्मी क्षय से सतह पर अवशोषित सौर ऊर्जा से उत्पन्न होती है। ठीक है फ्रेंड्स, ये था हिंदी में। ये होती है जियोथर्मल जो एनर्जी की बात हो रही है। देखिए क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है तो हम उसे एक बार पढ़ ही लेते हैं ना। तो इधर देख लीजिए आप, ये क्या है, ड्राई स्टीम पावर प्लांट है। मैंने इसमें इसलिए ऐड करा है कि आपको एक पॉइंट ऑफ व्यू मिल जाए। यहाँ से क्या होता है, ऊपर निकाला जा रहा है, देखिए एक पाइप ही अर्थ के अंदर ये डाला हुआ है और एक ही इधर से अंदर वापस जाएगा। तो यहाँ से जब ये ऊपर की तरफ आएगा तो ये टरबाइन जो है ये घूमेगी, और जब ये घूमेगी तो उसके बाद में क्या है, इसको वापस से कोल्ड करके इसे अंदर छोड़ा जाएगा। और इसी प्रोसेस से जो नीचे से एनर्जी ऊपर आई है वो एनर्जी को इधर जनरेटर के अंदर इधर सेव करके और यहाँ इसका यूज़ दिखाया गया इस प्लांट में, जिससे कि आपको क्लियर हो सके। तो ये इधर आया, इधर से ये इधर और इधर से ये आपको इसका प्रोडक्शन एनर्जी का दिख रहा है। तो ये क्या है, जियोथर्मल प्लांट था। एक इसी तरीके का एक और प्लांट है जैसे आपको क्लियर हो जाए, यहाँ पे I think आप लोगों को ज़्यादा अच्छा क्लियर हो जाएगा। ठीक है, ये देखिए ये है टरबाइन, ठीक है, ये जनरेटर है, इधर इलेक्ट्रिसिटी पास हुआ है और ये यहाँ पे आपको लाइट से ये शो हो रहा है कि ये देखिए ये इसका यूज़ ये हो रहा है। ठीक है, ये प्रोडक्शन वेल है क्योंकि यहाँ से ये अपलिफ्ट हो रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है और ये यहाँ चला गया। ठीक है, और यहाँ से इसे कूल डाउन करके वापस इधर छोड़ दिया जाता है, यानी कि जो इसका टेम्परेचर था वो हमने यहाँ यूटिलाइज कर दिया। टर्बाइन घुमाने के बाद में इसको कहाँ भेज दिया गया है, यहाँ। और ये इन यहाँ पे इंजेक्शन यानी कि ये वापस से इसके अंदर ही देख सकते हैं आप, एरो बने हुए हैं ऐसे करके ये वापस इसी में आ रहा है और यहाँ पे एरो बने हुए हैं ऊपर की तरफ जा रहा है, इजीली समझ सकते हैं, इसीलिए मैंने इसे ऐड किया था। और ये देख सकते हैं आप यहाँ पे रॉक लेयर्स भी दी हुई है। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए ये दिया हुआ है आपका रॉक लेयर्स हैं। ठीक है, तो अब ये इस तरीके से इसको यूज़ किया जाता है। बाकी इंग्लिश में मैं यहाँ पे बता देती हूँ आपको। ये रहा, ये जियोथर्मल एनर्जी के बारे में है पूरा। Geothermal energy is thermal energy generated stored in the earth, वही जो मैंने बताया था अर्थ में स्टोर होती है उसे यूज़ करते हैं। और geothermal energy is the natural heat from the earth. ठीक है, ये है क्या, बेसिकली नेचुरल हीट है जो अर्थ के अंदर होती है उसे यूज़ करा जाता है।
और ये जियोथर्मल एनर्जी के ऊपर थोड़ी सी डेफिनेशन है, meaning earth and thermos meaning hot, ठीक है, थर्मोस मीनिंग सॉरी, जियोथर्मल क्या है, ग्रीक वर्ड है, जियो मीन्स अर्थ हो जाएगा एंड थर्मोस मीनिंग हॉट हो जाएगा। सो जियो एंड थर्मल, तो थर्मोस से थर्मल, तो दैट इज अ जियोथर्मल, ठीक है, मीनिंग है ये इसका। बाकी ये सब आप पढ़ लीजिएगा। और ये कहाँ कहाँ पे, जैसे ये इटली है, न्यूजीलैंड है, USA, Japan, Mexico, Philippines, Indonesia, largest capacity in the USA, ठीक है, Philippines and Indonesia. Okay, India में बहुत कम है अभी ये, क्योंकि इसकी वजह से आ, मतलब थोड़े इश्यूज भी हैं तो इसलिए कम यूज़ होता है। बाकी इंडिया के अंदर कहाँ कहाँ पे है तो ये पूरा मैंने एक ऐड कर दिया था। जैसे लद्दाख में पोगाधारी है, सूरजकुंड हजारीबाग है, और ताता पानी सरगुजा है, उनाई जलगांव है, तूसा है, केदारनाथ है, बद्रीनाथ है, तपोवन है ना, एंड कुल्लू में मणिकर्णन है। सो these like मतलब ये पूरा एक आपको क्लियर करने के लिए आइडिया कि हाँ ठीक है, मतलब अगर आप चाहें तो ये इतना देख सकते हैं, वरना कोई ज़रूरी नहीं है। मैंने एक डिटेल के लिए इसमें ऐड कर दिया था। हाँ, एक ये आपका और था, इसमें मैंने ऐड करा था जियोथर्मल एनर्जी। सिंपली अगर देखें तो एक्सप्लॉयटेशन है heat energy from the molten core of the earth, ठीक है, मोल्टन कोर जो होती है अर्थ की, वहाँ से हीट एनर्जी जो है, जो है वो यूज़ करी जाती है, उसे जियोथर्मल एनर्जी कहते हैं। वॉल्केनिक रीजन्स में holes can be drilled into the hot rocks and make the rising steam from ground water to drive turbo generators, produce electricity power. I hope अब आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। जहाँ पे भी ये ड्रिल करा जाता है, हॉट रॉक्स में ड्रिल करा जाता है, वॉल्केनिक रीजन्स में जा करके, और फिर वहाँ से क्या करते हैं, राइजिंग करते हैं, यानी निकालते हैं किसे, स्टीम को, जो उसका टेम्परेचर होता है, कहाँ से निकालते हैं, ग्राउंड वाटर से निकालते हैं। फ्रेंड्स, जब नीचे ड्रिल करा जाता है तो नीचे से जो गर्म वाला जो टेम्परेचर लेने के लिए ग्राउंड वाटर निकाला जाता है, और फिर उसके बाद में टरबाइन के थ्रू इसे जनरेटर में क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने में यूज़ करते हैं। This is geothermal energy, ठीक है। अब आपको इतना समझ तो आ गया होगा कि अब आप दूसरे को भी समझा देंगे, I hope, है ना। चलिए देखते हैं नेक्स्ट कौन कौन से क्वेश्चंस थे जो आए थे। I hope guys आप, आप लोगों को जियोथर्मल एनर्जी रिसोर्सेज समझ में आ गए होंगे, इसलिए यहाँ मैंने क्लियर लिख दिया था hydrothermal, geopressurised brines and hot dry rocks and magma. These are the resources जिससे क्या करा जाता है, जियोथर्मल एनर्जी को प्रोड्यूस किया जा सकता है, है ना। तो जियोथर्मल एनर्जी इतनी कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत सिंपल सी बात है, जो अर्थ का जो टेम्परेचर है उसे यूज़ करके एनर्जी बनाई जा रही है। ओके गाइस, इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है यूजीसी कौन से कमीशन में आई थी, ये पूछा गया था एक्चुअली, और इसका था आपका राधा कृष्णन कमीशन। और यूनिवर्सिटी या फिर दूसरा अगर इसे बोलें तो वो है यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन के द्वारा इसे इस्टेब्लिश किया गया था, लेके आया गया था। अगर क्या कहते हैं हम, मतलब जैसे हमें क्वेश्चन मिले हैं तो जो जो पॉसिबिलिटी हो सकी है उसके अकॉर्डिंग हम लोगों ने चीज़ों को क्लियर करने की आप लोगों को कोशिश करी है, है ना। इसके साथ में आपका देखिए एक बस एक क्वेश्चन और है इसमें, जैसे हम देखें नॉन स्ट्रक्चर डिज़ास्टर मिटिगेशन, ठीक है। अब ये पहले तो इस शब्द को क्लियर कर लेते हैं। डिज़ास्टर यानी कि कोई प्रॉब्लम जैसे हो जाती है तो उस नॉन स्ट्रक्चरल अगर देखें जिसके लिए हमने कोई स्ट्रक्चर नहीं बनाया, एक्चुअली हमने नहीं मतलब गवर्नमेंट ने कोई स्ट्रक्चर नहीं बनाया है, लेकिन उसको रोकने के लिए कुछ कोशिश की गई है। तो डिज़ास्टर्स जो हैं उनको रोकने के लिए ऐसी कौन सी कोशिश करी जाएगी जिसमें कि कोई स्ट्रक्चर नहीं बना हो। अगर आप वहाँ थोड़ा सा ध्यान देते हैं ऑप्शंस पे, तो ये मेरे पास में ऑप्शंस जो बताए हैं उसके अकॉर्डिंग मैंने बता दिया आपको। यहाँ पे लैंड यूज़ जोनिंग मैं इसे हटा देती हूँ, land use zoning and insurance programme. तो लैंड यूज़ जोनिंग में क्या हो रहा है, एक तो लैंड के ऊपर हमने क्या करा है, जोन बना दिए हैं। जैसे कि अर्थक्वेक के लिए क्या करा गया, कोई काट के लैंड को अलग नहीं करा गया है, उसमें क्या गया किया गया है, जहाँ पे ज़्यादा है तो वो अर्थक्वेक प्रोन एरियाज कर दिए, क्या कर दिए, अर्थक्वेक प्रोन एरियाज बना दिए गए हैं। तो उससे क्या हुआ है कि उसे एक जोन वाइज डिवाइड कर दिया है, है ना। और उसके साथ में क्या हुआ है कि ये मालूम है कि अगर कुछ होता है तो इन इन में होगा, तो वहाँ की बिल्डिंग की और वहाँ की काफ़ी सारी चीज़ें, उनकी सेफ्टी, उन लोगों की किस तरीके की चीज़ें वहाँ पे नहीं होनी चाहिए, क्या एक्टिविटी, एनवायरनमेंट, तो ये सारी चीज़ें, पॉल्यूशन, तो ये सारी चीज़ें वहाँ अलग तरीके से चेक करी जाती हैं। इस तरह से जोन बना देने का ये बेनिफिट होता है, है ना, कि कुछ चीज़ें पास नहीं होंगी, बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स पास नहीं होंगे, पहले उनको क्लियर करना पड़ेगा कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली है या नहीं है, क्या क्या एक्टिविटीज़ हैं उन पर वहाँ पर रोक लगा सकते हैं, तो वह वो सारी प्रोहिबिशन वाली चीज़ें होती हैं। इंश्योरेंस प्रोग्राम में ये हुआ कि जो इस तरह के अर्थक्वेक प्रोन एरियाज़ हो गए, अर्थक्वेक प्रोन एरियाज़ के अंदर सारी चीज़ों को देखा जा रहा है। ऐसे मैंने मतलब ये एक एग्जाम्पल सेट करा है, ऐसा कोई भी चीज़ हो सकता है जिसके लिए डिजास्टर मिटिगेशन लिया जा सके। फ्लड प्रोन एरियाज़ हो गए जैसे कि, है ना, काफ़ी सारे इश्यूज रहते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग ये क्या करते हैं, नॉन स्ट्रक्चरल बनाते हैं। और ऐसे बहुत भी हैं और भी मतलब तरीके हैं जिसमें कि ये इसको क्या कर सकते हैं, डिज़ास्टर को मिटिगेशन कर सकते हैं, यानी उसको कम करने के लिए इन्होंने नॉन स्ट्रक्चरल प्रयास किए हुए हैं। तो चलिए मैं वो भी आपको दिखा देती हूँ, स्लाइड मैंने ऐड करी हुई है। देखिए अब यहाँ पे मैंने इसमें ऐड कर दिया था स्लाइड को कि तो स्ट्रक्चरल नॉन स्ट्रक्चरल। आप भी सिंपली अगर किसी चीज़ को ब्रीफ में पढ़ना चाहते हैं तो गूगल इट करके आप देख सकते हैं, आप उसे पढ़ सकते हैं और आपको अच्छे से याद हो जाएगी। अगर यहाँ कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो आप उसे खुद भी सर्च कर सकते हैं। और आप अगर चाहते हैं कि मैं उस पर डिटेल वीडियो बनाऊँ तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। वैसे हम जल्दी कोर्स लॉन्च करने वाले हैं जिसमें कि आप नेट की पूरी अच्छे से तैयारी कर पाएंगे।
ओके, तो ये स्ट्रक्चरल और ये हो गया आपका नॉन स्ट्रक्चरल। ओके, तो इसमें स्ट्रक्चरल में, स्ट्रक्चरल के अंदर हम देखें, ठीक है, तो यहाँ पे आपका एक तो हो गया कंट्रोल ओवर हजार्ड, यानी कंसेप्ट क्या लेके चल रहा है, प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन सेटलमेंट, ठीक है, उसके लिए हम ये स्ट्रक्चरल बात कर रहे हैं, यानी कुछ स्ट्रक्चरल बनाया जाएगा। देखो अब यहाँ पे स्ट्रक्चर है, अब आप ये पढ़ लेना, सी वॉल्स है, लीव्स है, स्ट्रक्चर ऑफ डैम्स है, ब्रेक वाटर है, फ्लड स्टोरेज है, रिजर्वोयर्स, डाइक्स, पंप्स, है ना। और I think उसमें ऑप्शन में फ्लड डाइक्स भी दिया गया था जो कि यहाँ पे स्ट्रक्चरल में है, ठीक है। आप समझ सकते हैं कि स्ट्रक्चर ही होगा फ्लड डाइक्स में। पंप्स हो गए, channel improvements, diversion, groins, strengthening building through building codes, building shelters. और इसके बाद में नॉन स्ट्रक्चरल का देख लीजिए आप, कंसेप्ट भी यहाँ पे दिया हुआ है, ये तो हजार्ड मिटिगेशन ही है, ठीक है। और ये अवॉइडेंस है, अवॉइड करने के लिए, और adjustment of human activities, human activities को एडजस्ट किया जा सकता है, मतलब ये भी नहीं कि वहाँ से एकदम ही निकाल दो लोगों को, अगर कोई ऐसी जगह है जहाँ पे ये सब होता है तो वहाँ ऐसा भी नहीं करना पड़ेगा, और लोग पहले से रह रहे हैं तो उनको सेफली रखा भी जा सके। Land use management by planning tools, ठीक है, एक तो जोनिंग हो गया, कॉम्प्रिहेंसिव प्लान हो गया, ऑर्डिनेंस, फिर इंसेंटिव्स हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर पॉलिसी हो गया। मैंने बताया था अभी आपको बिल्डिंग्स के बारे में कि उनकी किस तरीके की स्ट्रेंथ है, ऐसा तो नहीं है कि वो ठीक से नहीं बने हुए हैं, है ना, ऐसी बना दिए गए। और इंश्योरेंस की पॉलिसीज़ हैं वहाँ पे अलग तरह से चलाई जाएँ, जिससे कि अवेयरनेस लेके आई जाए एजुकेशन के through, information dissemination and partnership, protect natural areas, ठीक है, ड्यून्स, वेटलैंड, मैरीटाइम फॉरेस्ट, है ना, vegetation etcetera, risk reduction and preparedness, ये सब मैंने अभी आपको बताया था। सिंपली ये नॉन स्ट्रक्चर वाले में हो गया, और वो सारा कुछ जो इधर दिया हुआ है वो क्या है, वो सारा कुछ आपका नॉन स्ट्रक्चरल है। ओके गाइज, तो ये आपका था कंप्लीट पेपर। ये टोटल क्वेश्चंस मैंने आपको बता दिए, यूआरएल का बता दिया, डीआई के बारे में बता दिया, आरसीजी था, जियोथर्मल के बारे में एक्सप्लेन कर ही दिया है, non structural, mitigation of disaster, carbon, देखिए सी ओ टू कार्बन के जो हमारे एमिशंस हैं इंक्रीजिंग ऑर्डर कंट्री वाइज, तो उसमें आपका सबसे पहले नंबर पे जो आएगा वो आएगा चाइना, ठीक है। और अगर पर कैपिटा में देखेंगे तो फिर उसमें अरब हो जाता है, वो चेंज हो जाता है, बट ये कंट्री वाइज था और इसमें पर कैपिटा नहीं टोटली पूछा था, तो ये आपका China, USA, India, Russia, Japan है, ठीक है। इस वाले का क्या था, चाइना, ठीक है, सबसे पहले नंबर पे चाइना ही है। उसके बाद में वैसे भी आप समझ सकते हैं सब जगह चाइना ही पहले नंबर पे ज़्यादातर आ जाता है, और यूएसए था उसके बाद में, और आपका इंडिया, ठीक है, ये था। अगर आप इसे देखें तो ये एक की से आप कर सकते थे, इसका की मैं बता देती हूँ ऐसे करके, ये आप निमोनिक खुद भी बना लिया करिए, बहुत सिंपल होते हैं। सी यू आई आर जेड है, क्योंकि सॉरी जे है जापान वाला, है ना।
Wait a second, this is J, ठीक है, सी यू आई आर जे, ठीक है। तो ऐसे करके न्यूमोनिक ले सकते हैं आप। ये यहाँ से चाइना हो गया, यूएसए हो गया, इंडिया हो गया, रशिया हो गया, जापान हो गया। ओके, तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, इनको याद भी कर सकते हैं। बाकी आपका non structural mitigation of disaster हमने बता ही दिया है आपको, और सी ओ टू का ये इंक्रीजिंग मैंने बता दिया, कंप्यूटर मेमोरी, ठीक है, और सिंक्रोनस असिंक्रोनस, और प्रिंसिपल्स ऑफ स्वयं एसेस इक्विटी एंड क्वालिटी, पूर्वावत शेषावत, बहुत सिंपल था ये, C B C S. I hope काफ़ी बच्चों ने तो बहुत अच्छा मतलब बताया है, काफ़ी सारी चीज़ें बहुत अच्छी वो लोग करके आए हैं। काई स्क्वायर टेस्ट था, ठीक है, नहीं कर पाए तो कोई बात नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है, सभी क्वेश्चन का वेटेज सेम ही है, टू क्वेश्चन का है, ठीक है। फैलिसीज ये भी सिंपल था, और एसर्शन रीज़न के भी क्वेश्चन जो थे वो ऐसे नहीं थे जिन्होंने प्रैक्टिस की थी उनके लिए तो ईजी ही रहे। और प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग, ठीक है, इसके बाद में आपका जियोथर्मल एनर्जी रिसोर्सेज है ना, इसमें hydrothermal brines and hot dry rocks and magma, इनसे इसे बनाया जाता है। और आई होप अब आप जियोथर्मल के तो क्वेश्चन कभी गलत नहीं करने वाले हैं लाइफ में। यूजीसी कौन से कमीशन में आई थी, तो देखिए Radhakrishnan commission, university education commission दूसरा नाम है इसका, दो ये और इसलिए मैंने यूज़ करा है कि या तो ये या तो ये वहाँ पर गिवन होगा, ठीक है, क्योंकि स्टूडेंट्स को नहीं याद था ऑप्शन तो मैंने फिर यहाँ पे बता दिया आपको। नॉन स्ट्रक्चरल डिजास्टर मिटिगेशन भी आपको इतना अच्छा समझाया है कि कहीं भी एनवायरनमेंट के क्वेश्चन आएगा तो आप इसे कर लेंगे। इसमें land use zoning and insurance programme, ठीक है, ये दो नॉन स्ट्रक्चरल हैं, इसमें कोई स्ट्रक्चर नहीं बनाया जाता। ये ऑप्शन वहाँ थे, जिनने आंसर करा था उन्होंने ये दो ऑप्शन मुझे बताए थे कि यही सही थे, बाकी में स्ट्रक्चर यूज़ हो रहा था। एक फ्लड डाइक्स करके उन्होंने बताया था, इसमें ऑप्शन था, है ना। तो फ्लड डाइक्स के अंदर क्या है कि उसमें स्ट्रक्चर होता है, मैंने अभी आपको जो स्लाइड दिखाई थी उसमें दिखा दिया था। आई होप आप लोगों को अच्छे से क्लियर हुआ होगा। फ्रेंड्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और लाइक करिएगा, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि ये उन लोगों के लिए भी वीडियो बनाया गया है जैसे कि जो तैयारी करना शुरू कर रहे हैं उनको भी फ़ायदा हो सके। तो ऐसा ना हो कि केवल आप अपने तक रखें, शेयर करिए, शेयरिंग इज़ केयरिंग ऑलवेज, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि हम डिटेल में इसके जो पूरा मतलब नेट का जो पूरा कोर्स है वो उसे लेके आने वाले हैं। आपको जल्दी ही सारी वीडियोस अवेलेबल हो जाएंगी। Okay guys, I hope all you are doing well. Please share ज़रूर करिएगा, शेयर इज़ केयरिंग। ओके, तो ठीक है, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और 26 दिसंबर का पेपर देखते हैं।